क्रेमलिन ने यूक्रेन पर बारूदी कहड़ाया, कीव ने उसी अंदाज में जवाब दिया रूस के हमलों का जवाब अमेरिका और बाकी यूरोपियन यूनियन के देशों ने भी दिया फर्ट सिर्फ इतना है के मॉस्कों ने यूक्रेन पर बम मिसाइल गिराए बदले की कारवाई में अमेरिका, जर्मनी, फ्रांस और यूरोपियस संग समेथ कई देशों की तरफ से आर्थिक, सामरिक, राजनाईक और सांस्कृतिक पाबंदियों की बंबारी हुई तो आईए सबसे पहले आपको बताते हैं के इस मोर्चिपर किस देश की तरफ से रूस पर अब तक किस तरह हमले किये गए हैं अमेरिका, रूस के दो सरकारी बैंकों के यूएस यूरोप में कारुबार पर रोख अमेरिका, ब्रिटन में रूस की सबर बैंक, वी टीवी बैंक पर बंदिशें ब्रिटन, पाँच रूसी बैंक को तीन रूसी अरब पतियों पर पाबंद दिया औस्ट्रिया, सबर बैंक, यूरोप पर मोरेटोरियम लगाया जर्मनी, 11.6 डॉलर की नॉर्ड स्ट्रीम टू गैस परियोजना पर रोख डैचे बोर्स ने रूसी स्टॉक्स को ट्रेडिंग से रोखा जैपैन, रूसी बॉंड पर रोख के साथ कुछ लोगों की देश में एंट्री बैंड यूरोपियन यूनियन, 351 रूसी राजनेताओं, रक्षा और बैंकिंग सेक्टर के 27 रूसी अफ्तरों पर प्रतिबन यूक्रेन, रूस के 351 नेताओं की एंट्री पर रोख और्स्टेलिया, रूसी सुरक्षा परिशत के 8 सदस्यों की देश में एंट्री पर रोख नौर्वे, सरकारी कंपणी एक्वी नौर, रूस के उपकरम का विनिवेश करेगी, कीमत करीब 280 करोड डॉलर दक्षिन कोरिया, रूस को electronic, semiconductor, computer, IT वा, communication उपकरन, सेंसर, लेजर समेथ कई उपकरनों के निर्याद पर सक्ति करेगा कैनेडा, रूसी चैनल प्रसारक रशिया टीवी परतिबंदित, रूसी विमानों के लिए हवाई शेतर भी परतिबंदित पोलेंड, चेकगरनाज, बुलगारी और एस्तोनिया ने रूस के हवाई शेतर को बंद किया, इंटरनेशनल पेमेंट स्विफ्ट से रूस को बाहर किया गया दुनिया की सबसे बड़ी कंटेनर शिपिंग लाइन मस्क ने रूस से जाने वाली और उसके लिए आने वाली डिलीवरी बैन की गूगल ने रूसी मीडिया आर्ट ये और स्पूतने के यूट्यूब चैनल को बैन किया फेस्बुक की पेमेंट कंपनी मेटा ने रूसी मीडिया पर प्रतिबंद लगाए अब रूस फेस्बुक प्लेटफॉर्म पर एट से होने वाली कमाई नहीं कर पाएगा अब यूकरेन के खिलाफ जंग छेडने के बाद अमेरिका समेत यूरोपियन यूनियन और बाकी देशों की ताबर तोड हमले से रूस की सेहत पर कितना असर पड़ा है इसे भी समझ लीजे रूस के सेंटरल बैंक ने अर्थोयस्था को बचाने और फाइनेशल इस्टेबिलिटी के लिए मुख्य बयाजदर 9.5 फीजदी से बढ़ा कर 20 फीजदी की ये पिछले 100 सालों में सबसे ज्यादा है महंगाई पर काबू पाने के लिए ये कदम उठाया गया है सुमवार को एक डॉलर के मुकाबले रशियन करंसी रूबल 30 फीजदी कमजोर हुई और यहां बहुत छोड़े से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं सज्जे कुलकर्णी साब और साथी अशोक सज्जनार सर दोनों हमारे सत मौजूद है एक ब्रेक लोट में जल्दा पर ये तामस नाव नव भारत के साथ झाल